Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं NABARD grade A की salary slip. सो गाइस, इसका जो नोटिफिकेशन है अब थोड़े दिन में आपको देखने को ही मिलेगा, क्योंकि इसका शॉर्ट नोटिस ऑलरेडी जो है वो आ चुका है। सो गाइस, इसकी जो salary slip है ना, एक सच्ची में मोटिवेशन देने वाली salary slip है। मतलब इतने सारे अलाउंसेज है, मतलब आप सोच भी नहीं सकते, इतने सारे, एक एक चीज़ का मतलब कहते हैं ना खर्चा सब बैंक ही देगा। सो, डिस्कस करते हैं हम salary slip को। सो, सबसे पहले बेस सैलरी की बात कर लेते हैं। बेस सैलरी जो है इसकी वो है twenty eight thousand one hundred fifty. Dearness allowances की बात करें तो ये है thirty thousand four hundred eighty one. आप देख लीजिए कितना सारा है। L C A C C A की बात करें that is one thousand four hundred eight. Grade allowance की बात करें सिक्स थाउजेंड। स्पेशल अलाउंस की बात करें that is one thousand six hundred twenty five. L C A F A की बात करें that is one thousand one hundred twenty six. So total earning जो होती है वो है आपकी sixty eight thousand seven hundred nineteen. अभी आपको सैलरी कम लग रही होगी, लेकिन अभी बाद में देखते रहिए, ठीक है। डिडक्शंस की बात कर लेते हैं तो है प्रोविडेंट फंड एन पी एस, तो ये है six thousand four hundred sixty three. Loan subscription की बात करें that is eight hundred. Income tax seventy five hundred. House rent recovery one seventy. Association subscription that is two hundred. Holiday home ये है one thousand twenty. So total deduction जो हो जाता है वो है sixteen thousand one hundred fifty three. So net pay की बात कर लेते हैं तो नेट पे जो होता है आपका fifty two thousand six hundred thirty seven. So ये तो हो गया आपका मंथली। अगर ईयरली की बात करें that is fifty two thousand six hundred thirty seven को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए ट्वेल्व से, तो ये बनता है six lakh thirty one thousand six hundred forty four. So उसके बाद अलाउंसेस की बात कर लेते हैं तो पेट्रोल है टू हंड्रेड लीटर्स। ये भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी सिटी में पोस्टेड है। अगर आप मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, बेंगलोर जैसी सिटी में पोस्टेड है तो आपको पेट्रोल जो मिलेगा वो टू हंड्रेड लीटर के हिसाब से मिलेगा, और जो पर मंथ हो जाता है that is twenty two thousand per month, ठीक है। अगर आप अदर सिटीज़ में पोस्टेड है तो वहाँ पे मिलता है one fifty litre. Household allowance की बात करें फाइव थाउजेंड पर मंथ, और अगर आप इसे मल्टीप्लाई कर देते हैं ट्वेल्व से तो ये ईयरली कैलकुलेट हो जाएगा। इंटरनेट की बात करें ये मिलता है आपको टू थाउजेंड पर मंथ। अगर आप इसे ट्वेल्व से कैलकुलेट करेंगे मतलब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एनुअली निकल जाएगा। मोबाइल का भी मिलता है इलेवन हंड्रेड, तो इसे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका ईयरली आ जाएगा। न्यूज़पेपर का भी आप देख सकते हैं नाइन हंड्रेड, तो नाइन हंड्रेड को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका न्यूज़पेपर का आ जाएगा। इक्विपमेंट मेंटेनेंस अलाउंस की बात करें तो ये फाइव हंड्रेड मिलता है, सो फाइव हंड्रेड इंटू ट्वेल्व तो आपको सिक्स थाउजेंड मिल जाता है। चिल्ड्रन एजुकेशन में भी आपको मिलता है सेवन थाउजेंड पर चाइल्ड पे मिलता है। अगर आपके टू चिल्ड्रन हैं तो आपको फोर्टीन थाउजेंड मिलेगा, ठीक है। सो अगर एक स्टूडेंट के मतलब एक चिल्ड्रन के हिसाब से निकाले तो ये मिलता है seven thousand into twelve that is eighty four thousand, ठीक है। अगर दो चिल्ड्रन का निकालना है तो that is fourteen thousand into twelve हो जाएगा।
सोडेक्सो कूपन की बात करें, ये मिलता है थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। सो अगर आप इसे कैलकुलेट करते हैं, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको ईयरली के लिए ट्वेल्व से, forty three thousand two hundred, तो ऐसा आ जाएगा, ठीक है। सो टोटल अलाउंसेस की बात करें तो यह है five lakh eighty nine thousand two hundred, ठीक है। अब हम एनुअल अलाउंसेस की बात करते हैं जो साल में एक बार मिलते हैं, ठीक है। एक तो बुक ग्रांट है आपका सेवन थाउजेंड मिलता है, एक तो आपको मेडिकल ऑन सेल्फ डिक्लेरेशन ये मिलता है थर्टीन थाउजेंड, ब्रीफकेस अलाउंस मिलता है फोर थाउजेंड, फर्नीचर अलाउंस मिलता है ये मिलता है आपका थर्टी सिक्स थाउजेंड। स्पेक्टिकल्स की बात करें that is thirteen thousand, तो थर्टीन थाउजेंड इंटू टू मतलब ये डिपेंड करेगा, मतलब अगर आपका कोई स्पाउस है तो आपको थर्टीन थाउजेंड मतलब एक बंदे को मिलेगा, तो दो हो गए ना, तो ये इसलिए मल्टीप्लाई करा है टू से, सो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड मिलेगा वंस इन टू ईयर्स, ठीक है, दो साल में एक बार मिलता है ये। एल एफ सी की बात करें that is fifteen thousand rupees और ये मैक्सिमम फोर लोगों को मिलता है। अगर मान लीजिए आप हैं और आप पर आपके पेरेंट्स भी डिपेंड है तो उनको भी ये मिलेगा, ठीक है। सो फर्नीचर अलाउंस की बात करें that is eighteen thousand, तो टोटल जो हो जाता है आपके that is ninety eight thousand five hundred, ये है आपके एनुअल अलाउंसेस। तो आप देख सकते हैं अलाउंसेस कितने अच्छे मिलते हैं इसके अंदर NABARD grade A के अंदर। सो टोटल एनुअल इनकम की बात कर लेते हैं तो फिफ्टी लाख अप्रॉक्स ये एनुअल इनकम आपके अलाउंसेस को जोड़कर आ रही है, ठीक है। अगर NABARD grade A में आपको सपोज़ अगर किसी को मतलब वैसे तो क्वार्टर्स मिलते हैं, अगर नहीं मिलते तो वो लीज्ड एकोमोडेशन देते हैं, उसका कितना देते हैं आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड देते हैं, ठीक है। सो एनुअली कैलकुलेट करेंगे तो थ्री लाख एनुअली हो जाएगा आपका। सो अगर इसको भी ऐड करेंगे तो आपकी जो पूरी एनुअल इनकम हो जाती है वो हो जाती है आपकी एटीन लाख अप्रॉक्स। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा अलाउंसेस मिलता है NABARD grade A के अंदर। सो आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे अलाउंसेस मिलते हैं एंड सैलरी कितनी अच्छी है। सो गाइज़ अगर आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ अच्छे से कीजिए, क्योंकि ये बहुत अच्छी मतलब जॉब है, बहुत अच्छी सैलरी मिलती है, अलाउंसेस बहुत अच्छे मिलते हैं इसके अंदर। सो गाइज़ ये भी एक अच्छा मोटिवेशन है। I hope आप इससे मोटिवेट हुए होंगे एंड अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। सो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.